नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल ओम टाइम प्रोपर तो आज हम आपको बताएंगे कि किसी भी लक्षे को हासिल करने के लिए उसमें अभ्यास कितना जरूरी है अभ्यास हमें करते रहना चाहिए अगर हम अभ्यास करेंगे तो एक न एक दिन उसे लक्षे को जरूर प्राप्त कर लेंगे जो हमने अपने जीवन में निर्धारित कर रखा है तो चलिए अभ्यास से जुड़ी आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ उसको बड़े ही ध्यान से सुने स्टोरी में अंत तक बने रहें प्राचीन समय में विद्यार्थी गुरुकुल में रहकर ही पढ़ा करते थे बच्चे को शिक्षा ग्रहें करने के लिए गुरुकुल में भेजा जाता था बच्चे गुरुकुल में गुरु के सानिध्य में आश्रम की देखभाल किया करते थे और अध्ययन भी किया करते थे वरदराज को भी सभी की तरह गुरुकुल भेज दिया गया वहां आश्रम में अपने साथियों के साथ घुलने मिलने लगा लेकिन वह पढ़ने में बहुत ही कमजोर था गुरुजी की कोई भी बात उसके बहुत कम समझ मैं आती थी इस कारण सभी के बीच वह उभास का कारण बनता है उसके सारे साथी अगली कक्षा में चले गए लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाया डॉट गुरुजी जी ने भी आखिर हार मानकर उसे बोला बेटा वरदराज मैंने सारे प्रयास करके देख लिये है अब यही उचित होगा कि तुम यहां अपना समय बर्बाद मत करो अपने घर चले जाओ और घरवालों की काम में मदद करो वरदराज ने भी सोचा कि शायद विद्या मेरी किस्मत में नहीं है और भारी मन से गुरुकुल से घर के लिए निकल गया गया दोपहर का समय था रास्ते में उसे प्यास लगने लगी इधर उधर देखने पर उसने पाया कि थोड़ी दूर पर ही कुछ महिलाएं कुए से पानी भर रही थी वह कुवे के पास गया वहां पत्थरों पर रस्सी के आने जाने से निशान बने हुए थे तो उसने महिलाओं से पूछा यह निशान आपने कैसे बनाए तो एक महिला ने जवाब दिया बेटे यह निशान हमने नहीं बनाए यह तो पाने खीचते समय इस कोमल रस्सी के बार बार आने जाने से ठोस पत्थर पर भी ऐसे निशान बन गए है वरद्राज सोच में पढ़ गया उसने विचार किया कि जब एक कोमल से रस्सी के बार बार आने जाने से एक ठोस पत्थर पर गहरे निशान बन सकते हैं तो निरंतर अभ्यास से में विद्या द्रहें क्यों नहीं कर सकता वरद्राज धेर सारे उत्साह के साथ वापस गुरुकुल आया और अथक कड़ी मेहंत की गुरुजी ने भी खुश होकर भरपूर सहियोग किया कुछ ही सालों बाद यही मंद बुद्धी बालक वरद्राज आगे चलकर संस्कृत व्याकरण का महान विद्वान बना जिसने लगुसिधांत कॉमुदी, मध्यसिधांत कॉमुदी, सारसिधांत कॉमुदी, गीरवान पदमंजरी की रचना की शिक्षा दोस्तों अभ्यास की शक्ती का तो कहना ही क्या है यहाँ आपके हर सपने को पूरा करेगी अभ्यास बहुत जरूरी है चाहे वो खेल में हो या पढ़ाई में या किसी और चीज में बिना अभ्यास के आप सफल नहीं हो सकते हो अगर आप बिना अभ्यास के केवल किस्मत के भरोसे बैठे रहोगे तो आखिर मैं आपको पच्चतावे के सिवा और कुछ हाथ नहीं लगेगा इसलिए अभ्यास के साथ धैर्य, परिश्रम और लगन रखकर आप अपनी मन्जिल को पाने के लिए जुट जाए आपको यह स्टोरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और चैनल को डूट